तो अभी कुछ दिनों पहले तक जब कच्चे तेल के दाम बहुत ऊपर थे तो हम सभी का फोकस, Modi सरकार का फोकस था शक्कर से इथेनॉल बनाने के ऊपर। इथेनॉल जो स्टोरी थी उसमें कंपनियों ने भयंकर निवेश किया। प्लांट वगैरह जब लगेंगे तब लगेंगे, लेकिन कंपनियों के शेयर पहले ही चढ़ गए थे। उदाहरण स्वरूप आप देख लीजिए बलरामपुर चीनी, पांच सालों में इसके शेयर का दाम तीन गुना हो गया है और ये कंजर्वेटिव है। Share Market में अन्य शुगर कंपनियां देख लीजिएगा, वो तो भाई साहब दस दस बीस बीस गुना हो गई। तो इथेनॉल स्टोरी बहुत ज्यादा मार्केट में चली, शेयर्स के दाम बढ़ गए। लेकिन दोस्तों इसके कारण शक्कर की होर्डिंग भी चालू हो गई, पूरी दुनिया में शक्कर की किल्लत हो गई, दाम चढ़ने लगे आसमान पर। अगले साल चुनाव है, महंगाई की समस्या जो है विकराल हो रही है, तो Modi साहब एक्शन तो लेंगे। परिणाम स्वरूप आप देख लीजिए Sugar stocks धड़ाम से नीचे गिरे हैं अक्रॉस द बोर्ड. आप बलरामपुर चीनी देख लो, यहाँ पर पांच दिनों में तेरह परसेंट की गिरावट आई है, जिसमें अधिकतम गिरावट अभी हाल ही में एक दो दिन में आई है। तो इसका कारण क्या है? तो एक मीटिंग का आयोजन हो रहा है सरकार के द्वारा, जिसमें निर्णय लिया जाएगा कि क्या शक्कर जो कि इथेनॉल के उत्पादन में इस्तेमाल की जाने वाली थी, क्या उसको डाइवर्ट किया जाना चाहिए घरेलू खपत के लिए, कंज्यूमर्स कंजम्पशन के लिए क्या उसको आइडेंटिफाई करना चाहिए। अगर भारत सरकार जबरदस्ती इथेनॉल प्रोडक्शन से शक्कर निकालती है तो वो इथेनॉल की जो पूरी इंडस्ट्री है उसके लिए तो बुरी खबर होगी। परिणाम स्वरूप मार्केट भी रिएक्शन दे रहा है, भाव टूट रहे हैं। किंतु दोस्तों यहाँ हड़बड़ाकर पॉलिसी डिसीजन को देखने की जरूरत नहीं है। आप शांति से अगर बैठ के थोड़ा सोचें समझें तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कदम जो मीटिंग वीटिंग हो रही है वो सिर्फ इसलिए हो रही है ताकि शक्कर की जो किल्लत है उस पर काबू पाया जा सके। मार्केट में शक्कर की सप्लाई बढ़ेगी, ये मार्केट पार्टिसिपेंट्स को, ट्रेडर्स को, होल्डर्स को पता होना चाहिए। अगर सेंटीमेंट ऐसा रहा कि सप्लाई बढ़ने वाली है तो दाम पहले ही टूट जाएंगे। तो ये सेंटिमेंटल डिस्कशन चल रहा है। ये जो दाम टूट रहे हैं अचानक से, वो ओवर रिएक्शन ज्यादा लगता है। कच्चा तेल भी टूटा है तो आपको जानकारी है, पुतिन साहब गए तो हैं सऊदी अरब यूएई से मिलने के लिए, तो वहां से कोई डिसीजन निकल कर आ सकता है। खाड़ी के देश कच्चे तेल के दाम को टूटने नहीं देंगे किसी भी हालत में, तो इथेनॉल की जरूरत लगेगी ही लगेगी। तो हमारा आपसे आग्रह यह है कि इथेनॉल को लेकर अगर लॉन्ग टर्म आपका व्यू इंटैक्ट है, जो लोग कुछ दिनों पहले तक चढ़ चढ़ के इथेनॉल स्टॉक्स खरीद रहे थे उनको भाई साहब अब और ज्यादा लालायत होना चाहिए। किंतु ये बात सही है कि अभी जो है गिरती हुई तलवार है तो पकड़ने की कोई तेजाई नहीं है। चुनाव आ रहे हैं, दो तीन महीने का काम है, किंतु अगर इस पूरे मीटिंग के चलते, सरकारी निर्णयों के चलते इथेनॉल कंपनियों के दाम टूटते हैं तो भाई साहब वो सुनहरा अवसर होगा। भविष्य में कच्चे तेल के दाम फिर बढ़ेंगे, इथेनॉल की चर्चा चालू होगी अखबारों में, कंपनियों के दाम क्यों नहीं चढ़ेंगे आप बताइए। तो अभी जो विपत्ति आई है, जो आपदा आई है Sugar stocks के लिए, वो एक अवसर हो सकता है, लेकिन उसको पकड़ने के लिए आपको हड़बड़ी नहीं करनी है। देखिए, आपने सब भगवानों की आराधना कर ली, एक बार श्री Chart Mahalaksmi ji की शरण में बैठ के देखिए, उनका मार्गदर्शन, उनका आदेश जब Sugar stocks में, इथेनॉल स्टॉक्स में हो, तब आप खरीदने के ऊपर विचार कीजिए, मुनाफा पक्के से बनेगा। और हाँ दोस्तों, Share Market में सफलता प्राप्त करने के लिए शेयर्स के दाम कब चढ़ेंगे कब गिरेंगे उसका अनुमान लगाने की कला सीख लीजिए। किंतु ध्यान रखिएगा, अगले 24 दिनों के बाद हमारे तीनों आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स की फीस डबल डबल होने जा रही है। इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।